प्रिय छात्रों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel learn with RP पर। आज हम आपके सामने कक्षा दस के हिंदी काव्य ये रसखान जी द्वारा रचित सवैये शीर्षक का पद नंबर छः लेकर के आ गए हैं। तो आज की इस वीडियो में हम इस पद को बहुत ही विस्तृत तरीके से पढ़ेंगे। पीछे के पांच वीडियो में हमने पांचों पदों को पढ़ लिया है। अब आगे जितने भी पद हैं हम आगे की वीडियो में उनको पढ़ेंगे। तो आइए इनका हम लाइन बाय लाइन करके अर्थ समझते हैं। सबसे पहले हम इसको पूरा एक बार पढ़ लेते हैं और उसके बाद आपको इसका अर्थ समझाएंगे। मोर पखा सिर ऊपर राखी हूँ, गुंज की माल गरे पहिरौंगी। ओढ़ी पीतम्बर लैला कुटी बन गोधन ग्वारन संग फिरौंगी। भाव तो वो ही मेरो रस खानी, सो तेरे कहे सब स्वांग करूँगी। या मुरली मुरली धर की अधरान धरी अधराना धरूँगी। या मुरली मुरली धर की अधरान धरी अधराना धरूँगी। ध्यान से देखिएगा, मोर पखा सिर ऊपर राखी हूँ। तो एक सखी दूसरे सखी से भगवान श्री कृष्ण के मुरली के प्रति, भगवान श्री कृष्ण से ईर्ष्या नहीं, भगवान श्री कृष्ण जो मुरली धारण किए हुए हैं उससे ईर्ष्या के भाव में उनसे क्या कहती है कि हे सखी मोर पखा सिर ऊपर रखी हूँ, मैं अपने सर के ऊपर, सिर के ऊपर मोर का पंख धारण करूँगा। जिस प्रकार भगवान श्री कृष्ण धारण करते हैं उसी प्रकार मैं भी अपने सिर के ऊपर मोर का पंख धारण करूंगी। गुंज की माल गरे पहिरूंगी। गुंज मतलब गुंजा, गुंजा एक फूल होता है, तो गुंजा की माल मतलब माला, गरे मतलब अपने गर्दन में, पहिरूंगी मतलब पहनूंगी। भगवान श्री कृष्ण की तरह मैं भी अपने सिर पर मोर का पंख धारण करूंगी और गुंजे के फूल की माला मैं भी अपने गले में पहनूंगी। ओढ़ी पीतम्बर लय लकुटी, ओढ़ी पीतम्बर मतलब मैं भी अपने अपने शरीर पर पीला वस्त्र ओढ़ लूँगी, अर्थात पीला वस्त्र धारण कर लूँगी। और लय लकुटी मतलब मैं भी एक लाठी ले लूँगी। बन गोधन ग्वारन संग फिरूंगी, वन मतलब जंगल में, गोधन मतलब ग्वाल बालाओं के संग, फिरूंगी मतलब घूमूंगी। ठीक, क्या कहती हैं कि मैं भी पीला वस्त्र धारण कर लूँगी और एक लाठी लेकर के जंगल में ग्वाल बालाओं के संग मैं भी फिरूंगी मतलब घूमूंगी। ठीक, भाव तो वो ही मेरो रसखानी। तब रसखान जी कहते हैं कि वह गोपी क्या कहती है दूसरी गोपी से कि भाव तो वो ही, भाव मेरा वही रहेगा जो भगवान श्री कृष्ण का रहता है। भाव तो वो ही मेरो रस खानी, मतलब कि भाव मेरा वही रहेगा। कहने का मतलब कि सो तेरे कहे सब स्वांग करेंगी, मतलब जो जो भगवान श्री कृष्ण करते हैं वो वो मैं करूँगी। भाव मेरा वही रहेगा जो उनका है, लेकिन या मतलब लेकिन मुरली मुरलीधर की अधरान धरिए अधरान धरूंगी। तब क्या कहती हैं, या मुरली मुरलीधर की अधरान धरी अधरान धरूंगी। ध्यान से समझिएगा, क्या कहती हैं कि सब करूंगी जो भगवान श्री कृष्ण करते हैं, लेकिन मुरली मुरलीधर की, मुरलीधर का अर्थ यहाँ पर है मुरली को धारण करने वाले भगवान श्री कृष्ण। मुरली मुरलीधर की अर्थात भगवान श्री कृष्ण की मुरली को मैं अधरान धरी अधरान धरूंगी। कहने का मतलब कि जो उन्होंने अपने होठों पर धारण किए हुए हैं मुरली को, वो अधरा, अधरा मतलब मैं अपने होठों पर ना मतलब नहीं धरूंगी, मतलब धारण करूंगी। कहने का मतलब कि मैं सब कुछ करूंगी जो वो करते हैं, लेकिन जो वो अपने होंठ पर मुरली धारण करते हैं वो मैं अपने होंठ पर कभी भी धारण नहीं करूंगी। अब आप समझ सकते हैं कि उनकी मुख्य ईर्ष्या जो है वो किससे है, मुरली से। क्योंकि जब वो सब कुछ करने के लिए कह रही हैं, लेकिन अधरान धरी अधरान धरूंगी मुरलीधर की, मतलब मुरलीधर की मुरली को वो कभी भी होठों पर धारण नहीं करेंगी। तो उम्मीद है आपको ये पद आज बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। यदि वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए रोज़ाना इसी प्रकार के वीडियो पाने के लिए।